Welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे Pleural Effusion के बारे में कि एक्चुअल में Pleural Effusion क्या होता है, Pleural Effusion के क्या क्या Causes होते हैं और Pleural Effusion के कंडीशन में पेशेंट में क्या क्या Symptoms देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोज करते हैं और इसमें क्या ट्रीटमेंट क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं, ये सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल और डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इन्फॉर्मेटिव है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम ये समझते हैं कि एक्चुअल में Pleural Effusion क्या होता है। दोस्तों हम Pleural Effusion की बात करें तो Pleural Effusion एक रिस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, मतलब ये एक लंग्स की प्रॉब्लम है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं कि एक्चुअल में एग्जैक्ट Pleural Effusion क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर Pleural Effusion की कंडीशन में क्या होता है, accumulation of fluid in the pleural space. दोस्तों जो हमारे लंग्स होते हैं उसमें एक प्लूरल स्पेस होता है। प्लूरल स्पेस क्या होता है अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो हमारे लंग्स में एक प्लूरल स्पेस होता है जहां पर फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है, यानी कि फ्लूइड का भराव हो जाता है। उस प्लूरल स्पेस में क्या होता है, फ्लूइड भर जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Pleural Effusion बोलते हैं। ठीक है, Pleural Effusion में क्या होता है, प्लूरल स्पेस में फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है, जिसको हम लोग Pleural Effusion बोलते हैं, राइट। अब क्या है नेक्स्ट, यहाँ पर क्या है, the thin fluid filled space between the two layers of the pleura. ठीक है, एक्चुअली यहाँ पर हम समझते हैं कि ये प्लूरा क्या है। ठीक है, ये जो प्लूरा है इसका मतलब क्या है, प्लूरा क्या होता है। दोस्तों होता क्या है, जो हमारे लंग्स होते हैं उसमें एक प्लूरा होती है या फिर कह सकते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन होती है। ये जो प्लूरा होती है ये हमारे कहाँ होती है, मेम्ब्रेन सराउंडिंग the lungs. ये जो प्लूरा होती है एक टाइप की लेयर होती है जो हमारे लंग्स के सराउंडिंग में होती है, लंग्स के चारों तरफ होती है, जो लंग्स को कवर करती है और लंग्स को प्रोटेक्ट करने का काम करती है। ठीक है, अब ये जो प्लूरा होती है इसके अंदर दो लेयर होती हैं। क्या होती है, प्लूरा के अंदर भी दो लेयर्स होती हैं। ठीक है, यहाँ पर हम इमेज के माध्यम से समझते हैं कि यहाँ पर जो प्लूरा होती है उसके अंदर दो लेयर होती हैं। एक आपका होता है पैराइटल प्लूरा, ठीक है, और सेकंड होता है आपका विसेरल प्लूरा। देखिए ये जो पैराइटल प्लूरा होती है ये आपकी हो गई पैराइटल प्लूरा, ठीक है, और सेकंड आपकी हो गई विसेरल प्लूरा। ठीक है, ये जो आपका पैराइटल प्लूरा और विसेरल विसेरल प्लूरा, ये जो दो लेयर्स हैं इनके बीच में ये जो आप स्पेस देख पा रहे हैं, ये ये जो स्पेस होता है इसको हम लोग बोलते हैं प्लूरल स्पेस। क्या बोलते हैं इसको हम लोग प्लूरल स्पेस बोलते हैं। इस प्लूरल स्पेस में जब फ्लूइड का एक्युमुलेशन हो जाता है तो उस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं Pleural Effusion. क्या बोलते हैं, Pleural Effusion बोलते हैं। ठीक है, जैसा कि यहाँ पर आप इमेज में देख पा रहे हैं कि ये जो है आपका Pleural Effusion की कंडीशन है। ये क्या है? Pleural Effusion की कंडीशन है। यहाँ पर फ्लूइड का एक्युमुलेशन हुआ है। क्या हुआ है? फ्लूइड का एक्युमुलेशन हुआ है। और जब सीवियर कंडीशन हो जाती है, सीवियर कंडीशन में जो लंग्स होते हैं ये कोलैप्स कर जाते हैं। क्या होते हैं? लंग्स कोलैप्स कर जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर इटियोलॉजी की, यानी कि कॉजेज़ की, कि भाई Pleural Effusion के क्या क्या कारण होते हैं, क्या क्या कॉजेज़ होते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम कॉजेज़ की बात करें तो सबसे जो फर्स्ट कॉज है वो है कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। अगर किसी पेशेंट को कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हुआ है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की कंडीशन में क्या होता है कि जो हार्ट होता है वो ब्लड को पंप करने में फेल हो जाता है। और जब हार्ट फेलियर होता है, यानी जब हार्ट हमारा ब्लड पंप करने में फेल हो जाता है, तो उसकी वजह से क्या होता है, हार्ट के अंदर प्रेशर इंक्रीज होता है। और जब प्रेशर इंक्रीज होता है तो उसकी वजह से फ्लूइड का लीकेज होने लगता है और Pleural Effusion जैसी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हो गया आपका इन्फेक्शन। अगर लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है किसी भी टाइप का, मान लीजिए निमोनिया हो गया या फिर कोई अदर टाइप का इन्फेक्शन हो गया, तो उसकी वजह से क्या होता है, इन्फेक्शन की वजह से भी Pleural Effusion देखने को मिलता है। क्योंकि होता क्या है, इन्फेक्शन के कारण इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है। इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होने के कारण जो फ्लूइड होता है वो एक्युमुलेशन होने लगता है, फ्लूइड का एक्युमुलेशन होने लगता है और Pleural Effusion जैसी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका है मैलिग्नेंसी। मान लीजिए लंग्स के अंदर कोई मैलिग्नेंसी हो जाती है, ठीक है, जो कैंसरस सेल्स हैं वो प्लूरा के अंदर डेवलप हो जाती हैं, तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर Pleural Effusion देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका कॉज है वो है लीवर। अगर किसी पेशेंट को लीवर या फिर किडनी डिजीज़ है, कोई लीवर प्रॉब्लम है या फिर कोई किडनी प्रॉब्लम है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर Pleural Effusion देखने को मिलता है। क्योंकि ये हमारे बॉडी के अंदर अंदर जो किडनी और लीवर होते हैं ये बॉडी के फ्लूइड को बैलेंस करने के काम करते हैं। अगर किसी पेशेंट को किडनी या फिर लीवर में प्रॉब्लम होती है तो उसकी वजह से क्या होता है, जो फ्लूइड बैलेंस होता है वो गड़बड़ हो जाता है, फ्लूइड बैलेंस इम्पेयर हो जाता है, जिसकी वजह से Pleural Effusion देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो कॉज हो सकता है वो पल्मोनरी इम्बोलिज्म हो सकता है, ठीक है। पल्मोनरी इम्बोलिज्म में क्या होता है भाई, Blood clot in the lungs. अगर लंग्स में कोई ब्लड क्लॉट बन जाता है, जो लंग्स के अंदर ब्लड वेसल्स हैं उनमें कोई ब्लड क्लॉट डेवलप हो जाता है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर जो फ्लूइड है वो लंग्स के अंदर बिल्डअप होने लगता है और Pleural Effusion देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से Pleural Effusion देखने को मिलता है, राइट। आप I hope आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस की, यानी कि Symptoms की, कि भाई Pleural Effusion के कंडीशन में पेशेंट में क्या क्या Symptoms देखने को मिलते हैं। दोस्तों Symptoms की हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर पेशेंट में डिस्पीनिया देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? डिस्पीनिया। डिस्पीनिया का मतलब क्या होता है? डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग। पेशेंट को ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी होगी, सांस लेने में प्रॉब्लम होगी, या फिर पेशेंट में शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ भी देखने को मिलेगा, ठीक है। डिस्पीनिया यानी कि डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग क्यों देखने को मिलेगा, पेशेंट में शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ क्यों होगा? क्योंकि जो लंग एक्सपांशन है वो डिक्रीज हो जाएगा, जो लंग है वो प्रॉपरली एक्सपांड नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके अंदर फ्लूइड भर चुका है, फ्लूइड भर चुका है, इसलिए जो लंग्स हैं वो प्रॉपरली एक्सपांड नहीं कर पाएंगे, लंग्स जो हैं उनमें प्रॉपर ब्रीथिंग नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, पेशेंट को डिस्पीनिया होगा, बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की डिफिशियंसी होने लगेगी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में चेस्ट पेन देखने को मिलेगा। चेस्ट पेन क्यों देखने को मिलेगा? क्योंकि यहाँ पर जो लंग्स हैं उसके अंदर प्लूरा है जो उसके अंदर इन्फ्लामेशन डेवलप हो गया है, ठीक है। लंग्स के अंदर इन्फ्लामेशन हो गया है, प्लूरा के अंदर इन्फ्लामेशन हो गया, स्वेलिंग हो गई, इसलिए यहाँ पर पेशेंट में चेस्ट पेन भी रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में कफ देखने को मिलेगा। कफ क्यों देखने को मिलेगा? Often dry with minimal sputum. Patient में जो है ड्राई कफ देखने को मिलेगा, इसके साथ साथ जो है पेशेंट में स्पुटम भी देखने को मिलेगा, ठीक है। मिनिमम क्वांटिटी में यहाँ पर स्पुटम भी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर डिक्रीज ब्रीथ साउंड, जो पेशेंट की ब्रीथ साउंड है वो डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि जो लंग्स का एक्सपांशन है वो डिक्रीज हो जाएगा, जिसकी वजह से जो लंग साउंड है वो भी डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। जब जब आप फिजिकल एग्जामिनेशन पेशेंट का करेंगे तो आपको ब्रीथ साउंड डिक्रीज देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में ऑर्थोपीनिया की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ऑर्थोपीनिया में क्या होता है, जब पेशेंट लेइंग डाउन पोजीशन में होता है, जब पेशेंट लेइंग डाउन पोजीशन में होता है तब क्या होता है, पेशेंट को ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स जो हैं, ये Symptoms आपको Pleural Effusion के कंडीशन में देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस की कि भाई हम पेशेंट में क्या डायग्नोस्टिक टेस्ट करवाएंगे, हम Pleural Effusion को कैसे डायग्नोस करते हैं। तो डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले हम क्या करवाते हैं, पेशेंट का चेस्ट एक्सरे करवाते हैं। दोस्तों चेस्ट एक्सरे में क्या होता है, पेशेंट में अगर कोई फ्लूइड का एक्युमुलेशन होता है, लंग्स के अंदर अगर फ्लूइड का एक्युमुलेशन होता है तो वो हमें चेस्ट एक्सरे से आइडेंटिफाई हो जाता है, ठीक है। आइडेंटिफाई फ्लूइड एक्युमुलेशन, फ्लूइड के एक्युमुलेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पर हम पेशेंट का चेस्ट एक्सरे करवाते हैं, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट का सीटी स्कैन भी करवा सकते हैं। देखिए अगर डिटेल में जानकारी लेना है लंग्स की तो क्या करेंगे, हम सीटी स्कैन करवाएंगे। जो सीटी स्कैन होता है लंग्स की डिटेल इमेज देता है, ठीक है। लंग्स की डिटेल इमेज हमें प्रोवाइड करता है, जिससे हम क्या करते हैं, डिटेल में स्टडी कर पाते हैं लंग्स की। मान लीजिए किसी पेशेंट को बहुत ही माइल्ड Pleural Effusion है तो उसके लिए हमें क्या करवाना होगा, उसके लिए हमें सीटी स्कैन करवाना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर थोरासेंटेसिस। दोस्तों जो थोरासेंटेसिस होता है ये एक प्रोसीजर होता है जिसमें लंग्स में से फ्लूइड को ड्रेन किया जाता है, ठीक है। थोरासेंटेसिस प्रोसीजर में क्या होता है, जो फ्लूइड होता है लंग्स से बाहर निकाला जाता है। तो जो लंग्स, जब लंग्स से फ्लूइड को बाहर निकाला जाता है तो उस फ्लूइड की एनालिसिस भी की जाती है, ठीक है। क्या होता है, एनालिसिस की जाती है जिससे हमें पता लग जाता है कि Pleural Effusion का कारण क्या है, किस वजह से Pleural Effusion हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड से क्या होता है, help in visualising fluid and guiding procedure. दोस्तों अल्ट्रासाउंड इसलिए किया जाता है ताकि जो फ्लूइड है वो हमें विजिबल हो, या फिर थोरासेंटेसिस प्रोसीजर करते समय या फिर कोई अदर प्रोसीजर करते समय हम अल्ट्रासाउंड का यूज़ करते हैं ताकि हमें प्रोसीजर करने में हेल्प मिल जाए, ठीक है। तो हम पेशेंट के अल्ट्रासाउंड भी करवाते हैं। तो ये डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं जिससे हम लोग Pleural Effusion की कंडीशन को डायग्नोज कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट हम बात करते हैं मैनेजमेंट की कि भाई अगर किसी पेशेंट को Pleural Effusion हुआ है तो उसको हम क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड करेंगे, क्या ट्रीटमेंट प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों हम मैनेजमेंट की बात करें तो सबसे पहले क्या करेंगे, treat underlying cause. Underlying cause मतलब जिसकी वजह से Pleural Effusion हो रहा है उस कॉज को हम लोग पहले हटाएंगे, उस कॉज को हम लोग ट्रीट करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे। एड्रेसिंग द प्राइमरी कंडीशन, ठीक है, प्राइमरी कॉज क्या है Pleural Effusion का उसको हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद उसका ट्रीटमेंट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर थोरासेंटेसिस। दोस्तों थोरासेंटेसिस, अब देखिए थोरासेंटेसिस से क्या होता है, draining excess fluid for symptomatic relief. Thoracentesis एक प्रोसीजर होता है जिसमें क्या होता है, जो प्लूरल फ्लूइड होता है, जो प्लूरल कैविटी में जो फ्लूइड का एक्युमुलेशन हो जाता है उसको ड्रेन किया जाता है, ठीक है। क्या होता है, ड्रेन किया जाता है, जो लंग्स होते हैं वहाँ से फ्लूइड को रिमूव किया जाता है, जिससे क्या होता है पेशेंट को सिम्टमेटिक रिलीफ मिलता है। पेशेंट के अगर Symptoms को रिलीफ करना है तो उसके लिए हम थोरासेंटेसिस करते हैं, ठीक है। थोरासेंटेसिस से वो लंग्स के अंदर से फ्लूइड को रिमूव किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम पेशेंट को कुछ मेडिकेशंस भी प्रोवाइड करते हैं। देखिए अगर पेशेंट हार्ट फेलियर का है, हार्ट फेलियर की वजह से उसको अगर Pleural Effusion हो रहा है तो हम पेशेंट को डायरेटिक्स प्रोवाइड कर देंगे। जो डायरेटिक्स होते हैं ये बॉडी से फ्लूइड जो है ज़्यादा अमाउंट में बाहर निकाल देते हैं, जिससे क्या होता है फ्लूइड का एक्यूमुलेशन कम हो जाता है, ठीक है। अगर पेशेंट को इन्फेक्शन हुआ है, इन्फेक्शन की वजह से Pleural Effusion हो रहा है तो हम पेशेंट को एंटीबायोटिक्स प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका प्रोसीजर है वो है प्लूरोडेसिस। दोस्तों प्लूरोडेसिस में क्या होता है, ये एक टाइप का प्रोसीजर होता है जिसमें क्या होता है, Including adhesion between pleural layer to prevent recurrence. मान लीजिए किसी कोई ऐसे पेशेंट है जिसको बार बार Pleural Effusion हो रहा है, ठीक है, बार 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 फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो रहा है, तब उस कंडीशन में प्लूरोडेसिस प्रोसीजर परफॉर्म किया जाता है। प्लूरोडेसिस में क्या होता है, कई सारे ऐसे केमिकल्स का यूज़ किया जाता है, वो जो केमिकल्स होते हैं ये प्लूरल लेयर में इंजेक्ट कर दिए जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, जो फर्दर जो एक्यूमुलेशन होता है फ्लूइड का वो प्रिवेंट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर सर्जरी, सीवियर कंडीशन में यहाँ पर हम पेशेंट में सर्जरी भी करते हैं, ठीक है। सीवियर केस में सर्जिकल प्रोसीजर के थ्रू भी Pleural Effusion को ट्रीट किया जाता है। मान लीजिए कोई मैलिग्नेंट है, ठीक है, कैंसरस कंडीशन है, तब उस कंडीशन में यहाँ पर सर्जरी भी परफॉर्म की जाती है। लास्ट में बात कर लेते हैं कॉम्प्लिकेशंस की, कि अगर किसी पेशेंट को Pleural Effusion हुआ है तो हम उसमें क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हमें देखने को मिलेंगे। कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो सबसे पहले क्या होगा, रिकरेंट इफ्यूजन। पेशेंट में रिकरेंट इफ्यूजन होगा, मतलब बार बार फ्लूइड का एक्युमुलेशन होगा, बार बार उसको Pleural Effusion होगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में अटेलेक्टेसिस देखने को मिलेगा। अटेलेक्टेसिस के कंडीशन में क्या होता है, जो लंग्स होते हैं वो कोलैप्स कर जाते हैं। लंग्स क्या होते हैं, कोलैप्स कर जाते हैं। क्यों कोलैप्स कर जाते हैं, क्योंकि फ्लूइड का एक्युमुलेशन हुआ है, प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से जो लंग्स होते हैं कोलैप्स कर जाते हैं। कोलैप्स का मतलब अपनी एक जगह से हट जाते हैं, अपनी जो पोजीशन होती है उसकी चेंज हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में रिस्पिरेटरी फेलियर भी देखने को मिलेगा। सीवियर कंडीशन में क्या होता है, पेशेंट में रिस्पिरेटरी फेलियर भी देखने को मिलता है, ठीक है। रिस्पिरेटरी सिस्टम फेल हो जाता है। सीवियर केसेस में lead to compromised lung function, जो लंग फंक्शन होते हैं वो डिक्रीज हो जाते हैं, ओके। तो ये आपको कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे। तो ये था आपका Pleural Effusion. I hope आप लोग सारी चीज़ें समझ गए होंगे। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव लेक्चर हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलते रहते हैं। अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो नोट्स हमारे एप्लीकेशन पर आपको मिलेगा। आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, वहाँ पर टाइप करना है GS Medical Academy, वहाँ पर हमारा एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद ये पीडीएफ नोट्स वहाँ पर हम डेली अपलोड कर देते हैं। जितने भी लेक्चर्स होते हैं वो डेली लेक्चर जो पीडीएफ होती है वो हम एप्लीकेशन पर अपलोड कर देते हैं, वहाँ से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, okay. So thank you so much for the watching.